आपको दिख रहा होगा कि पूरे भारत से विदेशों में लोग इसकी तारीफ में ऐसे जुटे हैं कि शहीद बनाना इसको चाहते हैं, शहीद का दर्जा दिलाना चाहते हैं। और इस मामले में मैं ये कहूँगा, Bihar में पटना से एक जो NEWS आया है वो बड़ा निंदनीय है। इसमें Bihar सरकार को ठोस कदम उठाना चाहिए, उन लोगों के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दायर करना चाहिए। और उनको यदि ऐसा ही है तो उत्तर प्रदेश में किसी की मजाल क्यों नहीं है कि ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं, क्योंकि ये भारत में और भी आने वाली चीज़ों को बढ़ावा देगा और यहाँ धर्मवाद, जातिवाद, इन सब का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। इस लोकतंत्र में जनता सर्वोपरि है, जनता एक एक चीज़ों का जवाब देगी। जनता सब देख रही है, जनता Bihar में चुनाव होने वाला है और जनता एक एक चीज़ों का जवाब देगी और इनको सत्ता से बेदखल करेगी।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। हमारे साथ इस समय बातचीत करने के लिए मौजूद हैं इंजीनियर कौशल सिंह सेंगर। और अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के मामले पर, इनसे बात करेंगे। खुद उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और सक्रिय हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति में, बहुत अच्छी पकड़ है। उत्तर प्रदेश की राजनीति अब जा चुकी है Bihar में। कैसे जा चुकी है? क्योंकि जो Atiq Ahmed का पूरा मामला है, उस मामले में शुक्रवार को जुमे की Namaz होती है पटना जंक्शन के पास, और जुमे की Namaz के बाद एक मॉब निकलता है एक विशेष समुदाय का, और आकर के वो एक रैली निकाली जाती है। रैली क्या निकाली जाती है? Atiq Ahmed अमर रहे, अशरफ अमर रहे, असद अमर रहे। ये इतनी सिंपथी क्यों इन लोगों?
मैं बताना चाहता हूं अर्जुन जी आपसे, मुझे इस पे टिप्पणी बहुत ज़्यादा नहीं करना चाहिए, लेकिन चूंकि आपको दिख रहा होगा कि पूरे भारत से विदेशों में लोग इसकी तारीफ में ऐसे जुटे हैं कि शहीद बनाना इसको चाहते हैं, शहीद का दर्जा दिलाना चाहते हैं। और इस मामले में मैं ये कहूँगा कि अभी जैसा कि आपने बताया, Bihar में पटना से एक जो NEWS आया है वो बड़ा निंदनीय है। इसमें Bihar सरकार को ठोस कदम उठाना चाहिए, उन लोगों के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दायर करना चाहिए। और उनको यदि ऐसा ही है तो उत्तर प्रदेश में किसी की मजाल क्यों नहीं है कि ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं, क्योंकि मालूम है कि यहाँ बाबा की सरकार है और बाबा का जो कानून है बड़ा सख्त कानून है। यदि किसी की ऐसी मजाल होगी तो वो जेल के सलाखों के पीछे जाएगा। और चूँकि Atiq के Atiq के मामले में क्योंकि आपको देखने को मिल रहा होगा, ये हर जगह इनको सोशल मीडिया से लेकर ट्विटर पर, यूट्यूब पर, हर जगह इनको शहीद का दर्जा, इनको भारत रत्न दिया जाए। कुछ भी हैं जो इनको शहीद और भारत रत्न की मांग कर रहे हैं, तो ये सब मूर्खता है।
Congress पार्टी में थे, अब तो चलो निकाल दिया जब इतना विरोध हुआ।
Congress ने इनको निकाल दिया, Congress ने बढ़िया काम किया, लेकिन ये सब मूर्खता का परिचय दे रहे हैं ये लोग, ऐसे नहीं होना चाहिए। और मैं तो Bihar सरकार से सख्त मांग करता हूं कि ऐसे लोगों पे देशद्रोह का मुकदमा दायर करें और सबको जेल के अंदर डालें, क्योंकि ये भारत में और भी आने वाली चीज़ों को बढ़ावा देगा और यहाँ धर्मवाद, जातिवाद, इन सब का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। अभी कुछ मुद्दे और भी हैं, बा, बात करेंगे इस पे। सरकार से मेरा यही निवेदन है कि उन सारों के ऊपर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करें और उनको जेल में डालें।
बिल्कुल, जो आपने जिक्र किया यहाँ पर Bihar सरकार से जो मांग रखी कि इन पर देशद्रोह का मुकदमा हो, क्या लग रहा है Bihar सरकार ऐसा करे? क्योंकि जब ये हुआ अतीक और अशरफ का, सबसे पहला जो रिएक्शन वहां से आया Nitish Kumar का, तेजस्वी यादव का, कोई Atiq Ahmed को जी बता रहा है, फिर कह रहे हैं बहुत दुखद है दोनों की हत्या हो गई। और जब वहां के लिए पूछ रहे थे रामनवमी पर जो घटनाएं हुई तो कह रहे थे Nitish Kumar मेरे को तो कुछ पता ही नहीं है इस बारे में, मेरे को जानकारी नहीं है इस बारे में। Bihar में जानकारी नहीं है, Bihar में जो भी होता है। उत्तर प्रदेश के लिए अतीक इनके लिए जी बन जाते हैं और इनके लिए जो है वो दुखद हो जाता है मामला।
ये भी बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि Bihar का उप मुख्यमंत्री कहता है कि अतीक जी, वहाँ का मुख्यमंत्री बोलता है कि ये गलत हुआ, तो ये सब बहुत निंदनीय है। और चूंकि देखिए इस लोकतंत्र में जनता सर्वोपरि है, जनता एक एक चीज़ों का जवाब देगी, जनता सब देख रही है, जनता Bihar में चुनाव होने वाला है और जनता एक एक चीज़ों का जवाब देगी और इनको सत्ता से बेदखल करेगी, क्योंकि इस लोकतंत्र में ऐसे माफियाओं का कोई स्थान नहीं है और जनता इस पे जवाब देगी।
बिल्कुल, ये जो पूरा इस समय सुनियोजित तरीके से चलाया जा रहा है, एक एजेंडा जो है यहाँ पर चलाया जा रहा है शहीद को लेकर के, जो भारत रत्न का भी जिक्र किया और वो जो Congress पार्टी का भी जिक्र इसमें आ रहा है। सवाल इसमें ये उठता है कि बार-बार लोगों ने जो विरोध किया, उसके बाद जो Congress पार्टी ने निकाला, उसमें जो स्टेटमेंट आ रहा है Congress की तरफ से कि इसका मानसिक संतुलन सही नहीं था। अगर राजकुमार उर्फ रज्जू का मानसिक संतुलन सही नहीं था तो उसको Congress पार्टी ने टिकट दिया क्यों? और ये पहली बार नहीं है उसको टिकट दिया Prayagraj में, उसको इससे पहले भी चुनाव में टिकट दिया जा चुका है, यानी कि वो पुराना नेता है Congress पार्टी का। अब जब इस मामले में देखा कि वो तो लोग विरोध कर रहे हैं तो कह दिया मानसिक संतुलन बिगड़ा, लेकिन उतार दिया था चुनाव में टिकट।
देखिए, Congress के चाल चरित्र के बारे में पूरा देश जानता है, ये कोई छुपी बात नहीं है। और चूंकि उस पार्षद के बारे में बात करें तो हो सकता है Congress ने बढ़िया काम किया उसको निकाल कर, लेकिन वो सिर्फ वोट बैंक के लिए, वो जिस जगह से चुनाव लड़ता था और वो सिर्फ वोट बैंक के लिए ऐसा उसने स्टंट दिया है, ये भी दुर्भाग्यपूर्ण है। वोट के लिए हम, क्योंकि जो Prayagraj से रहा है वो अतीक के खौफ के बारे में बखूबी जानता है और उसके खौफ को मैंने आंखों से देखा भी है दो तीन साल, तो उसका ये सरासर प्रोपोगेंडा जो उसको शहीद बताकर चुनाव जीतना चाह रहा था और बाद में Congress ने उसको अपनी पार्टी से निष्कासित कर दिया। तो Congress का ये बढ़िया कदम है, लेकिन Congress में ऐसे लोग भरे हुए हैं, Congress का ये चाल चरित्र कोई नया नहीं है। इसमें तो ये ये भी बहुत कोई ऐसी बात नहीं है कि इस पर बहुत ज़्यादा मुद्दा उठाना चाहिए। Congress के बारे में पूरा भारत जानता है कि कैसी पार्टी है।
इसके अलावा अगर बात की जाए, ये जो इस समय सिंपथाइजर निकल करके सामने आ रहे हैं, सीधे तौर पर जब उमेश पाल हत्याकांड हुआ, साथ में दो गनर जो है एक काफी समय तक घायल रहे, राघवेंद्र सिंह, संदीप निषाद, तो उनके बारे में बेशक सरकार की तरफ से, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से उनको कुछ दिया गया, पचास लाख रुपए दिए गए, हालांकि जो चले गए वो तो वापस नहीं आएंगे, लेकिन उनके लिए ये प्रोटेस्ट नहीं देखने को मिले ना Bihar में, पटना में। और ये जो निकल करके अब सामने आ रहे हैं, जो इन पर तिरंगा चढ़ाने की बात कर रहे हैं, इनको जो है राजकीय सम्मान की बात कर रहे हैं, उनके लिए तो ऐसे लोग सामने ही नहीं आते।
अर्जुन जी, ये बहुत बढ़िया बात आपने याद दिलाया है। इन दोनों सिपाहियों के, इन दोनों सिपाहियों जो शहीद हुए हैं, असल मायनों में यही दो सिपाही शहीद हुए हैं, क्योंकि ये सरकारी कर्मचारी थे और इनके लिए किसी राजनीतिक दलों का कोई शोक प्रकट नहीं हुआ है, कोई संवेदनाएं नहीं है, इनके परिवार वालों के लिए कोई शोक संवेदनाएं किसी ने प्रकट नहीं किया है। तो ये भारतीय राजनीति और उत्तर प्रदेश के विपक्ष की राजनीति की मानसिकता को दर्शाता है कि आज की राजनीति कहाँ जा रही है।
उसके अलावा अगर बात करें, इस समय हम देश की राजधानी दिल्ली में मौजूद हैं, कनॉट प्लेस में इंटरव्यू हम कर रहे हैं। शाहीन बाग, वो नाम चर्चाओं में आया लगभग दो ढाई साल पहले जब सी ए एन आर सी का पूरा जिक्र चल रहा है।
दो ढाई साल पहले।
हालांकि एन आर सी को लेकर कोई ड्राफ्ट भी नहीं आया था, लेकिन उस समय हम देखते थे कि ऐसे ही फ्राइडे को इतने बड़े बड़े मॉब निकलते थे और शाहीन बाग तो कितनी देर तक बंद रखा गया। अब उस शाहीन बाग से कनेक्शन खुलकर सामने आ रहा है और क्योंकि पहले भी सामने आया, अब कंफर्म किया गया है उसी मुजरिम की तरफ से जिन्होंने असद को पनाह दी थी कि यहाँ पर कितनी बेनामी संपत्ति अब Atiq Ahmed की निकल रही है। उससे जो है लाखों रुपया आता था, वो वसूला जाता था लाखों रुपया, और वो उस शाइस्ता परवीन के पास जाता था जो उस समय आ गई Yogi Adityanath के पास कि मेरे बच्चों को बता, बचा दो, मेरे पति को बचा दो, हालांकि अभी फरार है। तो यहाँ से भी अब कनेक्शन खुलकर सामने आ रहा है कि यहाँ पर भी इतने बेनामी संपत्ति है इन लोगों की।
देखिए, अभी ये जांच का विषय है, जांच होंगे तो भारत में ऐसे कई कई मुद्दे इनके सामने खुल के आएंगे। और शाहीन बाग के बारे में चूंकि आपको बहुत अच्छे से मालूम होगा, शाहीन बाग एक ऐसा ज्वलंत मुद्दा है भारत के लिए कि जो भारत की आंतरिक सुरक्षा को कम, कमज़ोर करने के लिए इन्होंने एक इनका प्रोपोगंडा था। और इसमें भारत के, मैं तो आतिक ही नहीं, यदि जांच का विषय है, जांच होगा तो बहुत ऐसे मुद्दे होंगे, बहुत ऐसे बड़े नेताओं का नाम आएगा जो इसमें संलिप्त पाए जाएंगे। तो इसमें और भी जांच होगा तो अतीक जैसे और बड़े इसमें और भी पाए जाएंगे जिनका हाँ, हाथ नहीं मजबूती से पैर था ऐसे मुद्दाओं में भारत को नुकसान पहुंचाने के लिए ये लोग काम कर रहे थे।
तो ये आपने सुना, यहाँ पर हमारे साथ कौशल सिंह सेंगर मौजूद थे और इन्होंने पूरा जो है अपना विस्तार पूर्वक विश्लेषण रखा उत्तर प्रदेश को लेकर के, और जिस हिसाब से अतीक और अशरफ का जो मामला चल रहा है, कैसे कुछ लोग आकर के जो है वो सिंपथी लेने का प्रयास कर रहे हैं वोट बैंक के लिए।